हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं? आई होप बढ़िया होंगे। मैं सुधाकर श्रीवास्तव आपके अपने YouTube channel Sudhakar sir classes पर आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। आज हम लोग क्लास नाइन्थ chemistry का chapter number first matter in our surrounding का लेक्चर नंबर फर्स्ट लेके आए हैं, जिसमें आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं matter की प्रॉपर्टीज को और टेम्परेचर को। ठीक है, तो समझते हैं एग्जैक्टली matter होता क्या है। ठीक है, matter कोई भी सब्सटेंस हो सकता है, पहली चीज जिसमें मास हो और वो स्पेस लेता हो, इज कॉल्ड क्या? matter. ठीक है, जैसे हमारे पास एक कप है, ठीक है, अब ये कप का क्या है, एक पर्टिकुलर मास है ना। मास और वेट का मतलब ये समझते हैं, देखो chemistry में मास और वेट का मतलब एक ही होता है। ठीक है, तो डेफिनेटली इसका एक क्या है, मास है, इसका एक वेट है, और ये देखो इतना क्या कर रहा है, स्पेस ले रहा है, इज ए कॉल्ड क्या, matter. ठीक है, चलो अब डेफिनेशन समझते हैं। देखो क्या कह रहा है, matter is anything which has mass, जिसमें क्या हो सकता है, मास हो, और वो क्या करता हो, ऑक्यूपाई स्पेस, और स्पेस लेता हो। ठीक है, क्या कहलाएगा आपका, matter. अब वो कितने टाइप्स के हो सकते हैं, सॉलिड हो सकता है, लिक्विड हो सकता है, गैस हो सकता है। ठीक है, क्लियर है। अब देखो इसका एग्जाम्पल समझ लिया जाए। ठीक है, बुक और कार। ठीक है, अब इस चीज को समझते हैं, थोड़ा सा कुछ और डेप्थ में समझते हैं। देखो किसी भी matter का, किसी भी matter का जो स्मॉलेस्ट पार्टिकल होता है, स्मॉलेस्ट पार्टिकल होता है, आपसे कभी-कभी पूछ लिया जाता है, वो जानते हो क्या होता है, एटम होता है। ठीक है, किसी भी matter का जो स्मॉलेस्ट पार्टिकल होता है वो क्या होता है, एटम होता है। क्लियर है। अब देखो अगर बात किया जाए तो एटम की भी फॉर्मेशन अदर पार्टिकल से होती है ना, जैसे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। विजिबल है, हाँ ठीक है, इससे होती है इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। ठीक है, अब इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन को आप क्या बोलोगे भाई, अगर इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, भाई स्मॉलेस्ट पार्टिकल एटम हो गया, तो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन का भी तो कुछ नाम होगा, तो इनका जो नाम होगा वो क्या होगा, sub atomic particle, sub atomic particles. ठीक है, या फिर फंडामेंटल पार्टिकल्स, फंडामेंटल पार्टिकल्स। ठीक है, अगर आपसे कोई पूछ लेता है कि फंडामेंटल पार्टिकल्स बताओ, क्या बताओ भैया, फंडामेंटल पार्टिकल्स। ठीक है, तो आप क्या बताओगे, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। ठीक, आपसे पूछ लिया जाता है कि किसी भी matter का जो स्मॉलेस्ट पार्टिकल है वो क्या होगा, एटम होगा। ठीक है, तो सर मॉलिक्यूल्स क्या होता है? कॉम्बिनेशन ऑफ एटम से ही मॉलिक्यूल्स की फॉर्मेशन होती है, ठीक है। क्या चीज बोला मैंने? कॉम्बिनेशन ऑफ एटम से ही मॉलिक्यूल्स की फॉर्मेशन होती है। और एटम जो होता है वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल का मतलब ये होता है कि उसके ऊपर कोई चार्ज नहीं होता है। क्लियर है? ठीक है। जैसे अगर इस कप की बात करें तो क्या इसके ऊपर कोई चार्ज है? नहीं चार्ज है। अगर चार्ज ही नहीं है तो इसकी फॉर्मेशन किससे हुई है? एटम से हुई है। अगर एटम इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है, इसी वजह से ये तुम्हारा कप भी क्या है? Electrically neutral. इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल का मतलब वहां पे ये होता है कि पॉजिटिव और निगेटिव का charge both are equal. Clear है? चलो अब देखो एक चीज समझते हैं, ठीक। एक डिफरेंस होता है बेटा H और H2 में, H और H2 में। क्या कोई बच्चा H और H2 में डिफरेंस बता सकता है? हाँ सर बता सकते हैं। H क्या है? वन हाइड्रोजन एटम है। क्या है बेटा? वन हाइड्रोजन एटम है, ठीक है, हाँ या ना, क्लियर है। और H2 क्या है? वन हाइड्रोजन मॉलिक्यूल्स है। क्या है भाई? वन हाइड्रोजन मॉलिक्यूल्स। क्लियर है? ठीक है भाई ना। आई होप आपको फंडामेंटल पार्टिकल्स या सब एटॉमिक पार्टिकल्स या एटम और मॉलिक्यूल्स के बारे में यहां पे कंफ्यूजन खत्म हो गया होगा, ठीक है। चलते हैं, चलो अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। आप matter को क्लासिफाइड कर सकते हो ना, किसके अकॉर्डिंग? फिजिकल प्रॉपर्टीज के अकॉर्डिंग और केमिकल प्रॉपर्टीज के अकॉर्डिंग, ठीक है। देखो अगर हम फिजिकल प्रॉपर्टीज के अकॉर्डिंग हम क्लासिफाइड कर रहे हैं, ठीक है, समझते हैं फिजिकल प्रॉपर्टीज के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो बेटा ये तीन टाइप्स की होती है, ठीक है, बेसिकली सॉलिड, लिक्विड और बेटा क्या, गैस, ठीक है, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। लेकिन अगर बात किया जाए केमिकल प्रॉपर्टीज की, इसकी केमिकल प्रॉपर्टीज की, ठीक है, तो इसको क्लासिफाइड किया जा सकता है एलिमेंट, क्या किया सकता है, एलिमेंट, कंपाउंड और मिक्सचर।
ठीक है, मतलब ये दोनों ही किसके पार्ट हैं, matter को matter को हम लोग क्लासिफाइड कर रहे हैं टू टाइप से, किसके किसके अकॉर्डिंग, फिजिकल प्रॉपर्टीज के अकॉर्डिंग और केमिकल प्रॉपर्टीज के अकॉर्डिंग। क्लियर है? तो जब हमने फिजिकल प्रॉपर्टीज के अकॉर्डिंग क्लासिफाइड किया तो matter को हमने कितने पार्ट में डिवाइड किया, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। ठीक है, लेकिन अगर हमने केमिकल प्रॉपर्टीज के अकॉर्डिंग क्लासिफाइड किया तो उसको हम लोगों ने क्या किया, उसका जो फर्स्ट नेम होता है एलिमेंट होता है, कंपाउंड होता है और मिक्सचर होता है। क्लियर है? ठीक है, अभी धीरे धीरे एक एक टॉपिक को हम लोग बहुत अच्छे से समझने वाले हैं। चलो अब देखो, देखो क्या है, क्या रहा है, matter इज कैरेक्टराइज्ड, ठीक है, एज द गैस। देखो इसको फिजिकल प्रॉपर्टीज का हम लोग क्या कर सकते हैं, क्लासिफाइड कर सकते हैं gas, liquid and solid on the basis of the physical state. उनकी जो फिजिकल स्टेट है हम लोग उसी के अकॉर्डिंग क्या कर रहे हैं, इसको क्लासिफाइड कर रहे हैं। ठीक है, जैसे एयर ना, वाटर एंड अर्थ। ठीक है, देखो एयर क्या हो गया तुम्हारा, गैस हो गया, वाटर तुम्हारा लिक्विड हो गया, अर्थ तुम्हारा सॉलिड हो गया ना। तो सॉलिड लिक्विड गैस में क्लासिफाइड कर रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो? हाँ डेफिनेटली कर पा रहे हैं ना। तो अगर सॉलिड लिक्विड गैस के अकॉर्डिंग है तो डेफिनेटली वो जो क्लासिफिकेशन कहलाएगा वो क्या, क्या कहलाएगा, फिजिकल क्लासिफिकेशन कहलाएगा। ठीक है, चलो अब देखो अगर हम बात करें change of states are also called everyday life. ठीक है, हम लोग यहाँ पे अपनी स्टेट्स को चेंज करने चल रहे हैं। स्टेट्स चेंज का मतलब ये होता है अगर कोई लिक्विड है तो वो गैस में कैसे कन्वर्ट हो रहा है, जो गैस है वो लिक्विड में कैसे कन्वर्ट हो रहा है, ठीक है, आइस कैसे लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा है, इस टाइप की जो चेंजेस होते हैं वो हम लोग कहलाते हैं क्या, फिजिकल स्टेट का चेंज होना। क्लियर है? जैसे देखो कह रहा है एग्जाम्पल, आइस जो है मेल्ट हो जा रहा है, ठीक है, एंड वाटर क्या हो जा रहा है, फ्रीज हो जा रहा है। ठीक है, जैसे अगर बात किया जाए, देखो ध्यान समझो, आइस है ना, आइस को आपने टेम्परेचर अगर दिया ना, टेम्परेचर दिया तो डेफिनेटली वो किसमें चेंज हो गया, लिक्विड में। किसमें चेंज हो गया, लिक्विड में। देखो आइस का फॉर्मूला क्या है, एच टू ओ ही है ना। यहाँ जो लिक्विड मिला है तुमको वो भी क्या है, उसका फॉर्मूला भी क्या है, एच टू ओ। अब इस वाटर को हीट कर दो, वाटर को हीट कर दो, क्लियर है। अगर वाटर को हीट करोगे तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, गैस में, आया ना, या बोला जाए वेपर में। तो जो ये गैस कन्वर्ट हो रही है इसका भी तो फॉर्मूला भाई एच टू ओ ही होगा, आया ना। और आपने अभी तक पढ़ा क्या है, फिजिकल स्टेट में ना कोई भी न्यू सब्सटेंस की फॉर्मेशन नहीं होती, तो यहाँ न्यू सब्सटेंस की फॉर्मेशन ही नहीं है।
और एक चीज ये भी पढ़ा है कि वहां पर क्या होता है, अपनी स्टेट को सिर्फ केवल क्या किया जाता है, चेंज किया जा सकता है, ठीक है, ठीक है। अब देखो कह क्या रहा है, एग्जाम्पल देखो, कह रहा है आइस मेल्ट्स, आइस क्या हो जा रही है, मेल्ट हो जा रही है, वाटर क्या हो जा रहा है, फ्रीज हो जा रहा है, ठीक है। अब देखो आगे, वाटर चेंज, जो वाटर क्या कर रहा है, अपनी स्टेट को चेंज कर रहा है, वो कैसे कर रहा है, इनटू स्टीम में। कब वाटर स्टीम में कैसे चेंजेस कर रहा है, कब, जब उसको हीट क्या करी जा रही है, प्रोवाइड की जा रही है, क्लियर है। एंड स्टीम जो है, स्टीम जो है कंडेंस हो रही है, वो लिक्विड में चेंज हो जा रही है, ठीक है। कब, जब उसको क्या किया जा रहा है, कूल किया जा रहा है, ठीक है। अगर इसको समझना है तो इस चीज को समझते हैं। देखो वाटर को हमने क्या किया, टेम्परेचर दिया ना, वाटर को हमने टेम्परेचर दिया भाई, तो वो किसमें चेंज हो गया, गैस में। और गैस को अगर हमने कूल किया ना, कूल किया तो वो किसमें चेंज हो जा रहा है, वाटर में, अगेन वाटर में। हाँ या ना, सही है कि नहीं? चलो नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। अब हम लोग क्लासिफिकेशन करने जा रहे हैं matter का केमिकल प्रॉपर्टीज के अकॉर्डिंग, ठीक है। देखो केमिकल प्रॉपर्टीज, ठीक, क्लियर है, ठीक है। इसको दो पार्ट में डिवाइड कर सकता है, एक होता है तुम्हारा प्योर, एक होता है प्योर और एक होता है इम्प्योर, ठीक है, ठीक। अब देखो प्योर की बात किया जाए तो इस प्योर में जो आता है ना, वो आ सकता है, आ जाता है तुम्हारा एलिमेंट और कंपाउंड। क्या आ जाता है, एलिमेंट, ठीक है, और आ जाता है कंपाउंड, ठीक है। तो बढ़िया से थोड़ा सा सजा दिया जाए ना भाई, आ, ना, क्या हो गया, एलिमेंट और कंपाउंड, ठीक है। अब देखो दूसरा वाला जो होता है ये क्या होता है, मिक्सचर। क्या होता है भाई ये, मिक्सचर, ठीक है।
क्या होता है ये? मिक्सचर। ठीक ठीक। अब देखो एलिमेंट जो होता है बेटा ये वन काइंड ऑफ एटम से बनता है, एटम से बनता है, ठीक है, क्लियर है। वन काइंड ऑफ एटम से बनता है। जैसे अगर हमने एक आयरन नेल ले लिया, आयरन नेल का मतलब समझते होगे ना, एक कील ले लिया ना, उसमें जितने भी एटम एंड मॉलिक्यूल्स होंगे वो सभी किसके होंगे? आयरन के ही तो होंगे। ऐसा थोड़ी है कि उसको जब कट कर देंगे तो डेफ उसमें से गोल्ड निकल आएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। जितने भी उसमें एटम एंड मॉलिक्यूल्स होंगे भाई वो सभी किसके होंगे? वन काइंड ऑफ एटम से फॉर्म हुए होंगे। क्लियर है। जैसे से हमने ये देखो एक अपनी कटोरी ली ना, तो यहाँ जितने भी एटम एंड मॉलिक्यूल्स होंगे वो किसके होंगे? स्टेनलेस स्टील। मतलब जो ये पार्टिकल्स जितने भी बने हुए हैं ये कटोरी के एटम मॉलिक्यूल सभी क्या हैं? एक जैसे हैं। अगर एक जैसे हैं तो डेफिनेटली ये क्या कहलाएगा? आपका एलिमेंट कहलाएगा। हाँ या ना? क्लियर है। अब देखो कंपाउंड क्या होता है, यहां पर टू और मोर देन, ठीक है, टू और मोर देन atoms जो होते हैं वो कंबाइन हुए रहते हैं, कंबाइन इन फिक्स रेशियो। क्या होते हैं वो, उनका जो रेशियो होता है वो क्या होता है? फिक्स्ड होता है। जैसे अगर बात किया जाए H2O ना, H2O एक तरीके का क्या है? कंपाउंड है। इसमें जो atoms मिले हुए हैं वो किसके मिले? हाइड्रोजन के, और किसके मिले हुए हैं? ऑक्सीजन के, ठीक है। अब देखो जो इनका रेशियो है वो क्या है भाई? सेम है। हम दुनिया में कहीं भी चले जाए, क्या वाटर का फॉर्मूला चेंज हो जाएगा? जब वाटर का फॉर्मूला ही नहीं चेंज हुआ है तो उनका रेशियो भी तो नहीं चेंज होगा कि भैया हम चले गए भगवा चुंगी, चले गए हम रानीगंज, चले गए हम अमेरिका ना, तो क्या हमारा वाटर का जो फॉर्मूला है वो चेंज हो जाएगा? नहीं चेंज होगा। अगर नहीं चेंज हो रहा है तो डेफिनेटली ये तुम्हारा क्या है, ये प्योर सब्सटेंस है, ठीक है, क्लियर है। अब देखो बात करने चल रहे हैं इम्प्योर, ठीक है, अब बात करने चल रहे हैं इम्प्योर। बस यहां पर क्या होता है बेटा, रेशियो क्या होता है, चेंज होता रहता है, मतलब यहां रेशियो फिक्स नहीं होता है, ठीक है। अगर बात किया जाए रेशियो नॉट फिक्स, रेशियो क्या होता है, फिक्स्ड नहीं होता है, फिक्स नहीं होता है, ठीक है। अगर रेशियो फिक्स नहीं है तो इसे कॉल्ड क्या, इम्प्योर सब्सटेंस, ठीक है। जैसे आप, आपने हमेशा देखा होगा, आपने एक सब्जी खाई होगी मिक्स वेज, तो वहाँ क्या किसी सब्जी का रेशियो सेम होता है? नहीं होता है, अलग अलग उनका रेशियो रहता है, अलग अलग रेशियो तो डेफिनेटली वो सब्जी जो होती है वो क्या कहलाती है, इम्प्योर। क्लियर है, हाँ या ना? लेकिन वहीं अगर हम क्या कर रहे हैं, कढ़ाई पनीर मंगा रहे हैं, आ, मटर पनीर मंगा रहे हैं, तो उसमें जो पूरी सब्जी है वो डेफिनेटली, अगर कढ़ाई पनीर है तो पूरी सब्जी ही कढ़ाई पनीर की होगी, या मटर पनीर की है तो डेफिनेटली पूरी सब्जी क्या होगी, मटर पनीर की होगी। वो सभी क्या कहलाएँगे, प्योर कहलाएँगे, हाँ या ना? आई होप आपको प्योर इम्प्योर समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। देखो करा on the basis of chemical nature ना, matter is classified as element, compound and mixture, ठीक है। matter को क्लासिफाइड किया सकता है किस पे, एलिमेंट पे, कंपाउंड पे और मिक्सचर पे, हाँ या ना। और आपको ये पता हो गया है कि एलिमेंट और कंपाउंड क्या होते हैं, प्योर होते हैं, और जो मिक्सचर होता है वो क्या होता है, इम्प्योर होता है, हाँ या ना। इम्प्योर इसलिए है कि वहाँ जो रेशियो है वहाँ सेम नहीं होता है, ठीक है, क्लियर है। और एक चीज ये भी ध्यान रखना, टू प्योर सब्सटेंस मिलके एक इम्प्योर सब्सटेंस की फॉर्मेशन करते हैं, ध्यान रखना ये चीज, ठीक है। चलो एग्जाम्पल समझते हैं। Elements and compounds are pure होते हैं, देखो क्लियर है। Whereas the mixture contains two or more pure substance, जो मिक्सचर होता है वो क्या होता है, दो या दो से ज्यादा प्योर सब्सटेंस के मिलने से बनता है, लेकिन वहाँ रेशियो जो होता है वो सेम नहीं होता। ये ध्यान रखना, रेशियो वाला कॉन्सेप्ट समझ लेना भैया। देखो our substance is a pure ना, वो प्योर कब होगा, जो वन काइंड ऑफ matter से क्या होता है उसकी फॉर्मेशन होती है, ठीक है, क्लियर है। देखो एटम और मॉलिक्यूल्स, ठीक है, जैसे water, iron, gold and copper, clear है। अब हमको ये बताओ जो आपका मिल्क होता है वो प्योर है कि इम्प्योर है, ठीक है। अब देखो समझते हैं मिल्क आपका प्योर है कि इम्प्योर है, पहले इस चीज को समझ लिया जाता है। अब हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं कि मिल्क प्योर है कि इम्प्योर है। देखो ठीक है, मिल्क प्योर है कि इम्प्योर है, ठीक है, अभी क्लासिफाइड हो जाएगा, प्योर है कि इम्प्योर है, ठीक है। बहुत से बच्चों का कंफ्यूजन होता है। अब ध्यान समझो, प्योर सब्सटेंस क्या होता है, जो वन काइंड ऑफ एटम से बनता है।
ठीक है, वन काइंड ऑफ एटम से बनता है। और जो इम्प्योर होता है ना, वो डिफरेंट काइंड ऑफ एटम से, उनका जो रेशियो है वो फिक्स भी नहीं होता है, ठीक है। अब देखो आपने मिल्क लिया ना, आपको ये पता है कि मिल्क में क्या होता है, बहुत सारे प्रोटीन्स होते हैं ना, बहुत सारे कार्बोहाइड्रेट होते हैं, कार्बोहाइड्रेट भी रहता है, वाटर मॉलिक्यूल्स होता है, है ना। अब देखो अगर प्रोटीन हुआ तो प्रोटीन का atoms और मॉलिक्यूल्स अलग होगा, किससे, कार्बोहाइड्रेट से, सही है कि नहीं। और वाटर का मॉलिक्यूल्स भी क्या होगा, अलग होगा। तो देखो इसमें बहुत सारे एटम एंड मॉलिक्यूल्स हो रहे हैं। जैसे सपोज करो अगर हम प्रोटीन को ना ग्रीन से दिखा रहे हैं, ठीक है, ध्यान से देखना ना, और अगर हमने वाटर के मॉलिक्यूल्स को रेड से दिखाया ना, बहुत सारे वाटर मॉलिक्यूल्स ना भाई, सही है कि नहीं। जब डिजिटल है तो प्रॉपर डिजिटल है ना, समझा जाए, सही है कि नहीं। अब देखो हमने यहाँ पर ना कार्बोहाइड्रेट को ले लिया, बहुत सारे, और कुछ अदर पार्टिकल्स को अलग कलर से ले लिया ना, अदर कलर से ले लिया, अदर पार्टिकल्स भी तो इंक्लूडेड होंगे। अब देखो बताओ तुम भाई, ये तुमको प्योर दिख रहा है कि इम्प्योर दिख रहा है? भाई डेफिनेटली इम्प्योर दिख रहा है, हाँ या ना? क्या हो रहा है, इम्प्योर दिख रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ जितने भी पार्टिकल्स है उनके एटम एक दूसरे से क्या है, डिफरेंट है। अगर atoms का नेचर एक दूसरे से डिफरेंट और इनका रेशियो भी नहीं सेम है, अगर रेशियो भी सेम नहीं तो इसे कॉल्ड क्या, जो मिल्क होता है वो तुम्हारा क्या होता है, इम्प्योर सब्सटेंस होता है। वहीं अगर वाटर की बात किया जाए, वहीं अगर वाटर की बात किया जाए तो वाटर में क्या होता है, जो आपका प्योर वाटर होता है उसमें जितने भी वाटर एंड मॉलिक्यूल्स होंगे वो भाई सब एक ही नेचर के होंगे कि नहीं होंगे, हाँ या ना? अगर एक ही नेचर के होंगे तो डेफिनेटली ये क्या कहलाएगा आपका, प्योर सब्सटेंस, ठीक है, क्या कहलाएगा आपका, प्योर सब्सटेंस, ठीक है। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि जो मिल्क है वो इम्प्योर है, और वो इम्प्योर है तो क्यों इम्प्योर है, ठीक है। चलो ठीक है, देखो कह रहा है a substance is pure one kind of matter having only one kind of, देखो कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स, वो क्या होते हैं, जो प्योर सब्सटेंस होते हैं उनके एटम एंड मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, वन काइंड ऑफ एटम से फॉर्म हुए होते हैं, इज ए कॉल्ड क्या, प्योर सब्सटेंस, ठीक है। इसीलिए हमने क्लासिफाइड कर दिया जो मिल्क होता है वो क्या होता है, इम्प्योर है, क्योंकि वहां जो एटम एंड मॉलिक्यूल्स हैं वो क्या है, डिफरेंट डिफरेंट है, ठीक है। प्रोटीन के अलग है, कार्बोहाइड्रेट के अलग है ना, मिल्क के अलग है और अदर पार्टिकल्स भी अलग है, तो सब एक दूसरे के साथ क्या है, कंबाइंड हुए हैं। अगर कंबाइंड हुए हैं तो डेफिनेटली इज कॉल्ड क्या, इम्प्योर सब्सटेंस, ठीक है। चलो।
अब देखो फिजिकल नेचर ऑफ matter की बात करने चल रहे हैं, फिजिकल नेचर ऑफ matter ना। देखो matter एग्जैक्टली अगर बात किया जाता है फिजिकल नेचर में कैसा दिखता है, ठीक है, कह रहा है matter are made of particles ना। matter की जो फॉर्मेशन होती है वो बहुत ही स्मॉल पार्टिकल्स से फॉर्म होता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखो, कह रहा है the particles of matter are very small. हाँ, जो matter के जो पार्टिकल्स होते हैं वो बहुत ही स्मॉल होते हैं, तो उसको देखा कैसे जा सकता है? डेफिनेटली उसको माइक्रोस्कोप से देखा सकता है, ठीक है। उसको नेकेड आईज से, नेकेड आईज का मतलब बिना माइक्रोस्कोप के देखा नहीं जा सकता है। क्लियर है? अगर देख सकते हो तो ये बताओ तुम्हारे आसपास कौन सी गैसें प्रेजेंट है। तुमने जो गैस प्रेजेंट है वो तुमने क्या हुआ, पढ़ा हुआ है, ठीक है। और पढ़ा कब है? जब साइंटिस्टों ने अपने आसपास देखा हुआ है, ठीक है। उन्होंने बता दिया कि भाई हमारे एटमॉस्फेयर में ये गैसें हैं, तो उसी को हम लोग क्या करते रहे, आज तक लर्न कर रहे हैं। क्या आप देख सकते हो? मैं देख ही नहीं सकते हैं, ठीक है। तो उन्होंने कैसे देखा? माइक्रोस्कोप से देखा है, ठीक है। कह रहा है the particles of matter are moving continuously. हाँ ठीक है, जो पार्टिकल्स ऑफ matter होते हैं वो कंटिन्यूसली मूविंग करते हैं, ठीक है। आप एक काम करो, आप एक कंटेनर ले लो, ठीक है, कंटेनर ले लो, उसमें वाटर फिल कर दो, ठीक है, वाटर, और उसमें क्या कर दो, इंक मिला दो, ठीक है, क्या कर दो, इंक मिला दो। कुछ टाइम बाद ये ऑब्जर्व करोगे जो इंक है वो प्रॉपर पूरे सोल्यूशन में क्या हो गई है, पूरे लिक्विड में, पूरे वाटर में क्या हो गई है, डिसॉल्व हो गई है। वो कैसे हुआ? जो वाटर के पार्टिकल्स है वो कंटिन्यू क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं, और अगर कंटिन्यू मूव कर रहे हैं तो डेफिनेटली वो इंक के जो पार्टिकल हैं वो एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंच गए हैं, हाँ या ना, ठीक है। कभी कभी देखा होगा मम्मी लोग अगरबत्ती जला देती है ना, अगरबत्ती जला दी या कुछ ऐसी टेस्टी चीज बना रही है जिसकी स्मेल क्या हो जाती है, एयर के साथ मिक्स हो जाती है, और एयर के साथ अगर मिक्स हो जा रही है तो डेफिनेटली क्या हो रहा है, हम तक वो स्मेल पहुंच जाती है। देखा होगा डीओ ना, डीओ देखा होगा, सेंट देखा होगा ना, उसमें क्या होता है, बहुत अच्छे से हम लोग सेंट लगा लेते हैं, तो लोग पूछते हैं भाई कौन सा सेंट यूज किया है, क्या हो गया, जो परफ्यूम की स्मेल थी वो एयर के साथ क्या हो गई, मिक्स हो गई, और अगर मिक्स हो गई तो पार्टिकल्स अगर मूव ही ना कर रहे होते तो डेफिनेटली एक जगह से दूसरी जगह पहुंचना। अगर पार्टिकल्स मूव कर रहे हैं तभी तो हमारे बगल वाले आदमी को पता लग जा रहा है मेरे भाई कि कौन सा परफ्यूम यूज किया है, ठीक है। चलो, कहना particles of matter have space between them. भाई स्पेस बिटवीन देम का मतलब ये समझते हैं, सपोज करो मेरे, मुझे भूख लगी है ना, एक बर्गर आया मैं खा गया, दो बर्गर आया खा गया, तीन बर्गर आया खा गया ना, ऐसे मेरे पास दस बर्गर आए मैं खा गया।
ग्यारहवां जो बर्गर आया वो रखा रह गया। क्या ऑब्जर्वेशन है? ऑब्जर्वेशन यही है कि भाई जब तक मेरे पेट में जगह थी तब तक हम बर्गर खा ले रहे थे, जब मेरे पेट में जगह होना बंद हो गई तो हम बर्गर खाते नहीं है ना। अब इसी तरीके से अगर हम क्या करें, ध्यान सुनो, शुगर को, शुगर को अगर इस सॉलिड पार्टिकल्स के ऊपर रख दे ना, तो क्या होगा, क्या वो डिसॉल्व हो जाएगा? नहीं डिसॉल्व हो पाएगा, क्योंकि इनके बीच का जो स्पेस है वो बहुत स्ट्रांग है। क्यों? क्योंकि ये सॉलिड पार्टिकल है। वहीं अगर हम लिक्विड में क्या कर दें, डिसॉल्व कर दे शुगर, एक स्पून शुगर को डिसॉल्व कर दे ना, तो वाटर के बीच में क्या होता है, सॉलिड के कंपैरिजन में स्पेस होता है, तो वो उन्हीं स्पेस के बीच में जाके क्या हो जाएगा, फिक्स हो जाएगा। अगर स्पेस ना होता तो फिक्स ना हो पाता, ठीक है, क्लियर है। चलो, particles of matter attract to each other. Particle, जितने भी पार्टिकल्स होते हैं वो सभी एक दूसरे को क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। क्यों? क्योंकि उनका जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है कभी-कभी क्या होता है, सॉलिड में बात किया जाए, अगर सॉलिड की बात किया जाए तो वहां पे स्ट्रांग होता है, लिक्विड में सॉलिड की कंपैरिजन में वीक होता है और गैस में बहुत वीक होता है, ठीक है। तो ये कह सकते हैं कि जितने भी पार्टिकल्स होते हैं एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, हाँ या ना, ठीक है। अब देखो, all the matters are made of particles are very small, ठीक है, and can not be seen by naked eyes. उनको नेकेड आईज से नहीं देखा सकता है, क्यों? क्योंकि जो स्मॉल, जो पार्टिकल्स होते हैं वो बहुत स्मॉल होते हैं, ठीक है। चलो, कैरेक्टरिस्टिक की बात किया जाए पार्टिकल्स ऑफ matter की, देखो कह रहा है क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक देखने को आपको मिलता है। कह रहा है particles of matter have space between them. मैंने आपको बताया ना कि अगर आपने क्या किया है, एक कंटेनर लिया है, उसमें वाटर फिल किया है और आपने एक स्पून शुगर को डिसॉल्व कर दिया, ठीक है। शुगर क्या होगा, इसके अंदर जाएगा, कुछ टाइम बाद डिसअपियर हो जाएगा। वो डिसअपियर क्यों हो गया? क्यों? क्योंकि वाटर के बीच में क्या होता है, स्पेस होता है, और वाटर के बीच में स्पेस होता है तो वही स्पेस क्या कर लेगा, शुगर होल्ड कर लेगा, हाँ या ना। अगर भाई स्पेस ना होता तो शुगर डिसॉल्व ही ना होता है, क्लियर है। चलो नेक्स्ट पॉइंट क्या रहा है, particles of matter are continuous moving ना। जो अभी हमने परफ्यूम वाला एग्जाम्पल लिया उसी का एग्जाम्पल है ये। देखो परफ्यूम जैसे ही मारते हो ना तो दूसरे वाले आदमी को पता लग जाता है ना कि भाई कौन सा परफ्यूम यूज किया है, डेफिनेटली पता लग जाता है। कभी कभी देखो किसी का पसीना का स्मेल करने लगता है ना, क्यों हम तक पहुंच रहा है, इसलिए पता चल रहा है हम तक पहुंच रहा है, क्यों? क्योंकि पार्टिकल्स कंटिन्यू क्या करते हैं, मूव करते रहते हैं, हाँ या ना। अब कह रहे हैं particles of matter attract to each other. Particles of matter एक दूसरे को क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। भाई अट्रैक्ट अगर ना करते तो कोई सॉलिड जो पार्टिकल्स है ना, जैसे कोई atoms एंड मॉलिक्यूल्स है ना, अगर अट्रैक्ट ही ना करते तो भाई इनका बीच फोर्स अट्रैक्शन क्या होता, वीक होता। अगर फोर्स अट्रैक्शन वीक होता तो ये सॉलिड सॉलिड ही ना होता, हाँ या ना, क्लियर है कि नहीं? चलो अब हम क्लासिफाइड करने जा रहे हैं स्टेट्स ऑफ matter, ठीक है। Matter can be classified और मैनेज, हम उनको बहुत टाइप से क्लासिफाइड कर सकते हैं, basically solid, liquid and gas, ठीक है। देखो, ठीक, देखो सॉलिड लिक्विड गैस समझने के लिए पहले आप क्या कर लेना, एक कोई सॉलिड पार्टिकल्स रख लो, ठीक है, लिक्विड के लिए लिक्विड पार्टिकल्स रख लो, गैस के लिए गैस का पार्टिकल्स अपने माइंड में रख लो, ठीक है। जो जो चीज आपको दिखाई दे रही है, सॉलिड में जो प्रॉपर्टीज दिखाई दे रही है, लिक्विड में जो प्रॉपर्टीज दिखाई दे रही है, गैस में जो प्रॉपर्टी, वही आप लिख दो, ठीक है। अब चलते हैं, इसको समझते हैं, ठीक है। माइंड में हम लोगों ने ले लिया, सॉलिड पार्टिकल्स को ले लिया, लिक्विड को पार्ट ले लिया, गैस पार्टिकल्स को, जो जो आपको उस प्रॉपर्टीज दिखती है वही आपको यहाँ पे लिखनी है, ठीक है। ठीक है, चलो कह रहा है in solid the constituent particles are present very close to each other, ठीक है। जो सॉलिड के पार्टिकल्स होते हैं वो एक दूसरे को बहुत ही क्लोजली पैक्ड करे रहते हैं। हाँ यार सही है भाई, अगर क्लोजली पैक्ड है तभी तो बेटा वो सॉलिड है। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? देखो अगर हम ये कप ले लें तो देखो इनके जो पार्टिकल्स एक दूसरे को बहुत क्लोजली पैक्ड करे हैं कि नहीं करें, हाँ या ना? अगर क्लोजली पैक्ड करें तभी तो बेटा ये सॉलिड है, ठीक। चलो, close to each other and intermolecular force operating between the constituent particle are very strong. और जो उनका जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है या बोला जाए इंटरमोलिकुलर फोर्स है, वो बहुत ही क्या है, स्ट्रांग है। अगर स्ट्रांग है तभी तो बेटा वो सॉलिड पार्टिकल्स है, ठीक है। And they are capable to keeping the molecules in fix position. इसी वजह से जो उनकी पोजीशन है वो क्या है भाई, फिक्स है। This is the reason why solid are rigid. इसी वजह से क्या है, सॉलिड रिजिड है एंड हार्ड है। Also solid can not be compressed, solid को आप कंप्रेस नहीं कर सकते हो, ठीक है, क्लियर है ना। चलो अब देखो प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड की बात करने चल रहे हैं। प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड क्या होता है? फर्स्ट कह रहा है a solid possesses a fix volume. उनका जो वॉल्यूम होता है वो क्या होता है, फिक्स होता है। और जो उनका शेप है वो क्या होता है, डेफिनेट होता है। क्या भाई ये बताओ, इस कप का शेप कुछ टाइम बाद चेंज हो जाएगा? नहीं चेंज होगा, क्लियर है। उनका शेप क्या होता है, सेम होता है, ठीक। डिस्टिंक्ट बाउंड्रीज, उनकी जो बाउंड्रीज होती है वो क्या होती है, डिस्टिंक्ट होती है। इस बाउंड्रीज का मतलब ये होता है, ध्यान से समझो, ऐसा नहीं है कि अगर ये कप मेज पे रखा हुआ है कुछ टाइम बाद ये फैल जाएगा, ऐसा नहीं होता। जो इनका शेप है, जितना इन्होंने स्पेस लिया है उतना ही स्पेस ये लिया रहेगा, ठीक है।
एंड डेफिनेट मास, इनका जो मास होता है वो क्या होता है, डेफिनेट होता है। क्लियर। सेकेंड पॉइंट देखो, सॉलिड आर रिजिड, ये रिजिड होते ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट इनकम्प्रेसिबल, ये 99% तक क्या होते हैं, इनकम्प्रेसिबल होते हैं, हाँ या ना, ठीक है। और जो कुछ कंप्रेस भी होते हैं बेटा ना, वो सेमी सॉलिड कहलाते हैं, याद रखना। क्या होते हैं, सॉलिड भी दो टाइप्स की होती है, एक होती है तुम्हारी भाई एमॉर्फस सॉलिड, एक होती है तुम्हारी ट्रू सॉलिड, ठीक है, क्रिस्टलाइन सॉलिड, हमेशा याद रखना, ठीक। अभी उस पर डिस्कस नहीं कर रहे हैं कि बहुत बड़े लेवल पे हो जाएगा ये। Solid generally possess high density, उनकी जो डेंसिटी होती है वो होती है हाई, क्लियर है। अब डेंसिटी की बात किया जाए तो तुमको एक चीज बता दें, सॉलिड की डेंसिटी हमेशा हाई होती है, ठीक है, हमेशा ध्यान रखना, हमेशा क्या होती है, हाई होती है। लेकिन ये बताओ जो आइस होता है ना, वाटर के ऊपर तैरता क्यों रहता है, ठीक है, एक्सेप्शनल केस है, ध्यान रखना, एक्सेप्शनल केस है। अगर कोई भी सॉलिड पार्टिकल ले लो आप, कोई भी सॉलिड पार्टिकल ले लो और आइस ले लो, ठीक है, तो हमेशा ध्यान रखना जो आइस की डेंसिटी होती है किसी भी सॉलिड पार्टिकल से कम होती है, इसी वजह से वो क्या करता है, फ्लोट करता है। ध्यान रखना, आपसे यही तुरंत क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि भाई आइस फ्लोट क्यों करता है जबकि सॉलिड की जो डेंसिटी होती है वो क्या होती है, हमेशा हाई होती है। डेंसिटी का मतलब होता है D equal to M by V, ध्यान सुनो, D equals to M by V. At the constant volume पर D is directly, density is directly proportional to mass, ठीक है। अगर डेंसिटी इंक्रीज कर रही है तो डेफिनेटली वहां पे भी क्या होता है, मास इंक्रीज करता है, ठीक है, क्लियर है। चलो अब हम बात करने जा रहे हैं लिक्विड। अब हम बात करने चल रहे हैं लिक्विड की। देखो कह रहा है लिक्विड हैव इंटरमीडिएट प्रॉपर्टीज, वो इंटरमीडिएट प्रॉपर्टीज होती किसकी, सॉलिड की और किसकी भाई, गैस की, ठीक है, बिटवीन सॉलिड एंड गैस। देखो कह दिया the intermolecular force in liquid are weaker than, किससे वीकर होते हैं भाई, सॉलिड से होते हैं, बट स्ट्रॉन्गर देन होते हैं किससे, गैसेस से। Clear. In liquid constituent particles do not occupy fix position, उनकी जो पोजीशन होती है वो क्या होती है, फिक्स नहीं होती। आपने हमेशा ये देखा होगा भाई, चाय लेके हम कप में आए ना, बहुत गर्म है, हमने तुरंत कटोरी में डाल ली, हाँ या ना, तो भाई क्या हुआ, पहले इसका शेप लिया था, अब इसका शेप ले लिया, हाँ या ना, तो क्या शेप फिक्स होता है, नहीं होता मेरे भाई, ठीक है।
As in solid they have freedom to move intermediate in gas, ठीक है। वो क्या करते हैं, कंटिन्यू मूव करते रहते हैं। अभी मैंने आपको एग्जांपल दिया था ना किसका, आई सॉरी इंक वाला ना, इंक वाला मैंने एग्जांपल दिया था, क्योंकि इंक कुछ टाइम बाद क्या होता है पूरे लिक्विड में फैल जाती है। क्यों फैल जाती है? इसलिए फैल जाती है क्योंकि जो वाटर होता है वो कंटिन्यू क्या करता है, मूव करता रहता है, ठीक है। लेकिन उसकी जो मूवमेंट की स्पीड होती है वो गैस से क्या होती है, वीक होती है, हमेशा ध्यान रखना, गैस से कम होती है। चलो अब बात करते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ लिक्विड की ना। प्रॉपर्टीज कह रहा है the matter in liquid state possess a definite volume, उनका जो वॉल्यूम होता है वो डेफिनेट होता है, डेफिनेट मास होता है, बट नो डेफिनेट शेप। उनका क्या होता है, डेफिनेट शेप नहीं होता है, क्लियर है। उनका क्या क्या फिक्स होता है, वॉल्यूम फिक्स होता है और उनका मास भी फिक्स होता है, याद रखना, बट उनका शेप फिक्स नहीं होता है मेरे भाई, ठीक है, ठीक है। सेकंड देखो, लिक्विड कैन अंडरगो डिफ्यूजन ना। डिफ्यूजन का मतलब होता है इंटरमिक्सिंग ना। आपने मिल्क लिया ना, मिल्क लिया, मिल्क में वाटर को मिक्स कर दिया, तो ये भी एक टाइप का क्या है, डिफ्यूजन ही तो है, क्लियर है कि नहीं। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, मिल्क के पार्टिकल्स और वाटर के पार्टिकल्स एक दूसरे को क्या कर ले रहे हैं, इंटरमिक्सिंग कर ले रहे हैं। अगर इंटरमिक्सिंग कर ले रहे हैं तो डेफिनेटली ये टाइप का क्या है भाई, डिफ्यूजन है, ठीक है, क्लियर है। चलो नेक्स्ट कह रहा है liquid also have high densities. Liquid की जो होती है वो हाई डेंसिटी होती है, बट लेस देन किससे, सॉलिड्स। सॉलिड से क्या होती है, कम होती है, क्लियर है। In liquid intermolecular force of attraction are weaker than solid, ठीक है। अब ये बताना डेंसिटी का कॉन्सेप्ट आ गया है, तो जो ऑयल होता है ना, ऑयल और वाटर को जो क्या करते हैं, जब मिक्स करते हैं भाई, ऑयल एंड वाटर को जब मिक्स करते हैं तो ऑयल ऊपर की तरफ क्यों रहता है और वाटर नीचे की तरफ क्या रहता है, क्यों रहता है भाई? ऑयल की डेंसिटी क्या होती है, वाटर से कम होती है, जिसकी डेंसिटी कम है तो उसका मास भी तो कम होगा मेरे भाई। अगर मास कम होगा तो डेफिनेटली ऊपर की साइड रहेगा। और वाटर की डेंसिटी क्या होती है, हाई होती है, किसकी कंपैरिजन में, ऑयल की डेंसिटी से, ठीक है। हमेशा याद रखना, जिस अगर सपोज करो M1 और M2 हमने लिया, ठीक है, ये सपोज करो ऑयल की है और ये तुम्हारी वाटर की है, ठीक है, ठीक। अब वाटर की डेंसिटी हाई है, अगर डेंसिटी हाई तो मास भी तो हाई होगा, और ऑयल की डेंसिटी क्या है, कम है, तो अगर डेंसिटी कम है तो डेफिनेटली इसका मास भी तो कम होगा। जिसका मास कम होगा वो ऊपर की साइड रहेगा, जिसका मास ज्यादा होगा वो डेफिनेटली नीचे की साइड होगा, ठीक है। आपने यार इसको समझने के लिए वाला तराजू देखा है ना, जिसमें तराजू वाला है ना, जिसका मास ज्यादा होता है भाई वो नीचे की साइड रहता है, जिसका मास कम होता है वो ऊपर साइड रहता है। वही कॉन्सेप्ट तो यहाँ लग रहा है मेरे भाई। इसीलिए तो ऑयल और वाटर क्या होता है, मिक्स ही नहीं हो पाता है। क्यों? क्योंकि इनका नेचर ही डिफरेंट होता है। तो इसी वजह से जो ऑयल होता है वो ऊपर की साइड रहता है और जो वाटर होता है वो नीचे की साइड होता है। ठीक है, आई होप आपको समझ में आया होगा। बोलो भाई। चलो गैसेस देखो, a gases occupies the entire volume ना। देखो जिस रूम में तुम उसको क्या करोगे, जिस रूम में अगरबत्ती को जलाओगे वो पूरे रूम का ना क्या कहता है, शेप ले लेता है। देखा होगा ना। देखो कह रहा gases occupies the entire volume of the container irrespective of its size. ठीक है, इन गैसियस मॉलिक्यूल्स मूव फ्रीली, वो एक दूसरे की जगह से क्या होते हैं, बहुत फ्रीली मूव कर सकते हैं। और जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स होता है वो बहुत ही क्या होता है, वीक होता है। And are unable to keep the gas molecule together in bulk. ठीक है, उनको एक जगह एक साथ देखा नहीं जा सकता है। क्यों नहीं देखा जा सकता है भाई? उनका जो फोर्स अट्रैक्शन है क्या है, वीक है। क्लियर है? चलो ठीक, प्रॉपर्टीज ऑफ गैस, गैसेस की प्रॉपर्टीज को देख रहे हैं। कह रहा the matter in gases state has the neither definite volume, उनका कोई वॉल्यूम नहीं होता है, नॉर डेफिनेट शेप, उनका कोई शेप होता है नहीं होता है, बट डेफिनेट मास, उनका जो मास होता है वो क्या होता है, डेफिनेट होता है। ठीक है, it acquire the shape the volume of the container. ठीक है, आपने ड्राई आइस का नाम सुना होगा, ड्राई आइस को ले आओ ना, वन के जी ड्राई आइस ले आओ, तो उनका जो मास है वो क्या है भाई, सेम ही तो है। ड्राई आइस का मतलब क्या होता है, सी ओ टू ही गैस ही तो होती है। कभी कभी तुमसे पूछ लेता है ड्राई आइस क्या है। ठीक है, ड्राई आइस क्या होती है भाई, कार्बन डाइऑक्साइड गैस ही तो होती है। गैसेस आर हाईली कंप्रेसिबल, भाई इनका अगर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या है, वीक है, अगर फोर्स अट्रैक्शन वीक है तो इनके बीच में बहुत सारा क्या होगा, स्पेस होगा। अगर बहुत सारा स्पेस है तो डेफिनेटली उसको आप बहुत टाइम तक क्या कर सकते हो, कंप्रेस कर सकते हो। अब इसको हम लोग क्यों कंप्रेस नहीं कर पा रहे, क्यों नहीं कर पा रहे, क्योंकि इनका फोर्स अट्रैक्शन क्या है, बहुत स्ट्रांग है। अगर फोर्स अट्रैक्शन स्ट्रांग है तो डेफिनेटली इनके बीच में स्पेस ही नहीं है, जब स्पेस ही नहीं तो इसको कंप्रेस भी नहीं कर सकते हो। ठीक है, क्लियर है। चलो अब हम बात करने चल रहे हैं टेम्परेचर की। ठीक है, देखो टेम्परेचर यहाँ पर हम बात करेंगे डिग्री सेल्सियस की, फॉरेनहाइट की और केल्विन की, हाँ या ना। ठीक है, अगर डिग्री सेल्सियस गिवन हो, डिग्री सेल्सियस टू हम केल्विन में कैसे चेंज करते हैं, देखो ध्यान समझना। ठीक है, हम क्या करेंगे, कुछ नहीं, कैल के इक्वल्स टू क्या होता है, डिग्री सेल्सियस प्लस 273। ठीक है, क्लियर है। अगर बात किया जाए तो 273 जो होता है ना, पॉइंट वन फाइव होता है, ठीक है, एब्सोल्यूट टेम्परेचर। लेकिन इसकी कैलकुलेशन के लिए हम लोग 273 यूज़ करते हैं क्योंकि जिससे कैलकुलेशन हमारी थोड़ी सी इजी हो जाए, ठीक है। अगर हम सपोज करो हमारा दिया है 50 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, क्या दिया है 50 डिग्री सेल्सियस को हमको किस में चेंज करना है, केल्विन में, ठीक है, किसमें चेंज करना है, केल्विन में। तो हम 50 लिखेंगे यहाँ पे, हाँ या ना, प्लस 273, ठीक, तो कितना आ जाएगा, थ्री सात पाँच बारह तीन केल्विन, हाँ या ना, 323 केल्विन आ गया कि नहीं आ गया। तो हमने डिग्री सेल्सियस को किसमें चेंज कर दिया, केल्विन में चेंज कर दिया, ठीक है। वहीं अगर आपको 500 केल्विन गिवन है, अब इसको आपको डिग्री सेल्सियस में चेंज करना है, तो कुछ नहीं है यार, 500 इसी फॉर्मूले पर रख दे रहे हैं, देखो इसी फॉर्मूले पे हम रख रहे हैं 500 plus two degree Celsius plus two seventy three, आया ना, बस 500 minus two seventy three plus two degree Celsius, हाँ या ना। बाकी डिग्री सेल्सियस की जो वैल्यू है आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, ठीक है। चलो अब चल रहे हैं बात करने के लिए, आ, अब बात करने चल रहे हैं डिग्री सेल्सियस टू फॉरेनहाइट पे, डिग्री सेल्सियस टू फॉरेनहाइट पे बात करने के लिए, ठीक है। चलें आगे, देखो डिग्री सेल्सियस को फॉरेनहाइट में चेंज करने के लिए क्या होता है, nine by five into degree Celsius plus thirty two, ठीक है। अब अगर हमको 50 डिग्री सेल्सियस को ना इसमें चेंज करना है, फॉरेनहाइट में चेंज करना है, तो कुछ नहीं करना यार, देखो nine by five into degree Celsius मतलब 50 डी दिया है प्लस थर्टी टू, आया ना, तो क्या आ गया nine by five, sorry five से फाइव कट कर दो, कितना आ गया 90, ठीक, प्लस थर्टी टू कितना आ गया 122 ना फॉरेनहाइट, ठीक। अब अगर बात किया जाए डिग्री सेल्सियस निकाल दे रहे हैं, अगर डिग्री सेल्सियस टू फॉरेनहाइट के लिए कैसे करा जाएगा, एफ माइनस थर्टी टू, देखो ये वाला इधर आ गया, F minus thirty two five by nine equal to degree Celsius, ठीक है। यही फार्मूला हम ऑपरेट कर देंगे, ठीक। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारे Telegram channel Sudhakar sir classes PBH को ज्वाइन करिए, जहां पर बहुत सारे पीडीएफ, बहुत सारे मटेरियल आपको फ्री में मिलते हैं, ठीक है। और अपने फ्रेंड क्लास नाइन्थ में जो भी आपके फ्रेंड हैं उनको ये वीडियो जरूर शेयर करिए। Thank you.